एक मिलिनियर के suspicious डेट हो जाने के पार सारे लोग उसके property की पीछे थे एक insurance के investigator ने investigation स्टार्ट की और सब कुछ चीज़े सामने आने लग जाती है actual killer कौन था date की पीछे क्या mystery थी यह आज की movie wild thing 2 में हम देखेंगे actual में part 1 और part 2 में कोई भी relation नहीं है फिर भी आप अगर part 1 देखना चाहते हो तो इसकी link में ने description में डाल दिये अगर आप कोई वीडियो चलगता है तो please इससे like और comment ज़रू कर दीज़ेगा यह movie अलग-अलग twist and turns के सारा आती है तो अंदर इस वीडियो को ज़रूर देखेगा अब बिना किसी दरी के explanation स्टार्ट करती है movie स्टार्ट होती है और हमारे man character जिसका नामे Britney एक crocodile के lake पर आई हुए थी actually अभी-भी उसकी mother ने इसी lake में suicide की थी वो अपनी mother को miss करती है तो इस जगह पर आकर उसे याद करती है इसके बाद वो अपनी school में आई यहाँ पर कुछ police officers थे जो सारे student को कुछ information देना जाते थे detective Morris ने सबसे का कि आपको party करनी चाहिए पर कुछ limit में इसमें अगर आपने substance abuse किया यानि कि drugs विगिरा किया तो इसके अंजाम बहुत ही गलत हो सकते है उसे ने एक doctor भी लाया हुआ था doctor का नाम था Julian Julian सबको बताता है कि किस तरीके से drugs की वज़े से लड़कों की date होती है इसके बारे में वो details दे रहा था सबको डराने की कोशिश कर रहा था यहाँ पर student उसका भी मजाग उड़ाते है student में एक लड़की थी जो हमारी और एक main character है इसका नाम है माया माया जुलियन से पुछती है कि जब किसी की dead body मिलती है तो उसके identification आप कैसे करते हो जुलियन ने उसे कहा कि हम उसके dental record से करते है आज किसी भी student का lecture सुनने का mood नहीं था क्योंकि आज लड़कीों का volleyball का match है और सारे लोग को वही देखना था यह match होता है और इसमें Britney खेल रही थी और उसी की वज़े से वो match जीत गया अब इसका celebrate करने के लिए सारे लोग Britney की घर पर आते एक लड़का उसकी मदर की फोटो पर draw करने लगया था उस पर गुसा हो गए उसे रोकने की कोशिश कर दिया वो कितना भी try करे फिर भी इस party को रोक नहीं सकती थी वो upset होकर अपने रूम में चले गए पर वहाँ पर माया थी माया उसे भुश्चतिक मुझे एक बात बताओ तुम्हारी मदर ने इस millionaire से शादी क्यों की सब को पता था कि इसके बहुत सारे चक्कर थे या सिर्फ पैसो के लिए अगर यही बात थी तो तुम भी किसी मिलिनर के साथ शादी कर लो तुमें कभी भी किसी भी चीज की वरी करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी एक्च्वल में स्कूल में एक दुसरे को हेट करते हैं इन दोनों में जगड़ा हो गया और माया यहाँ से चली जाती है थोड़ी दिर में बृटनी के स्टेफ फादर जिनका नामे नाइल्स एक घर पर पहुँच गया यह जल्दी से सब को घर से निकाल देते हैं वो बृटनी पर गुसा थे तो कहते हैं तुम भी तुमारी मदर की तरह बहुत घटिया हो आज रात बृटनी अचनक से बाहर से कुछ आवाज सुन दिये तो उसकी नीन खुल गई उसने जाकर अपने सेकुरिटी कैमेरेस चेक किये वहाँ पर वो देखती है नाइल्स को एक आदमी धमका रहा था नाइल्स को मार कर वो आदमी चला गया तो बृटनी नाइल्स के पास आई वो उससे बुछ थी कि वो था कौन पर नाइल्स उसे कुछ भी नहीं बताता नाइल्स ने उसे कहा कि अब मैं दो-तीन दिनों के लिए बाहर जाने वाला हूँ पर क्या मैं तुम पर ट्रस कर सकता हूँ पिटनी कहती है कि आफकोस आप कर सकतो और वो उने डैड बुला दिया पर नाइल्स ने क्लेर किया कि मैं तुम्हारा स्टेप डैड हूँ कलरा जो भी हुआ था ये बिटनी अपने फ्रेंड को बताती है वो नाइल्स के लिए बहुत ही वरीर थी तब इस स्कुल में उसे प्रिंसिपल के ओफिस में बुलाया जाता है और यहाँ पर दो डिरेक्टिव से उसे पता चला कि नाइल्स का प्लेन क्रैश हो चुका है उसे बहुत बुरा लगा क्योंकि इस वर्ल्ड में सिर्फ नाइल्स से उसका अब खैल रखता था और जहाँ पर प्लेन क्रैश होगरा हुआ था इसकी इन्वेस्टिगेशन चल रही थी वही बर एक डिरेक्टिव आता है इसका नाम में टेरेंस टेरेंस एक्टिगेशन में इन्शोरंस का इन्वेस्टिगेटर था नाइल्स के नाम पर टू मिलियन डॉलर्स की पॉलिसी थी तो एक्टिगेशन में क्या एक्टिगेशन था क्या उसे किसी ने मारने की कुशिश की थी इसी को investigation करने के लिए Terence वा आया हुआ था वो इसके बारे में Morris से बात करता है पर Morris ने उसे clear कर दिया यह सिर्फ एक accident है इसमें ज़्यादा deep जाने की ज़रुवत नहीं है Terence Morris से गयाता है कि चीज़े simple लगती है पर उतनी simple होती नहीं Terence हर एक चीज़ पर शक करता है Accident की investigation में ने पता चला कि plane में कुछ rats थे इन rats ने plane की wiring को cut कर दिया था तो इसी वज़े से accident हुआ है Morris को शक जाता है कि किसी ने करवाय हो सकता है तो इसी के बारे में बात करने के लिए वो Britney के पास आया उसे accident के पीछे का reason बताता है और पुछता है क्या Niles के कोई दुश्मन थे क्या कोई कर सकता है Britney अपने friend के साथ तो friend ने कहा कि उसे उस रात के बारे में बताओ Britney बता थी कि Niles को धमगाने के लिए एक आदमी आया हुआ था उसने उस आदमी का security footage मौरिस को दे दिया इसके बात Britney के lawyer Niles जी इस company में काम करता था उस company के lawyer इन सब में एक meeting होती है Niles के will को लेकर meeting थी इसमें Britney को पता चला कि Niles ने Britney के लिए सिर्फ 25,000 dollars a year इस तरीका का plan create किया है वो इतने कम पैसों में सही से जी नहीं सकती है वो disturbed होके वो पुछती है क्या कोई और plan नहीं company के lawyer ने का कि उसकी सारी property अब एक trust को चली जाएगी अगर उसका proper बेटा या बेटी होता तो सारी property उसे जाती इन सारी चीज़ों को कल finally judge के सामने finalize किया जाएगा इसके बाद next scene में हम देखते हैं कि जब Terrence को rat के बारे में पता चला तो इसके बारे में और भी information निकलवाने की वो कोशिश करता है Britney के father का accident, उनकी will इन सारी चीज़ों के बारे में स्कूल की newspaper में लिखा जा रहा था माया भी इस पर काम कर रही थी तो उसे पता चला कि अगर Niles का कोई बेटा या बेटी होते तो सारी property उसे जाती उसे फिर एक idea आता है आज director Morris को जो आदमी Niles को धमकाने के लिए आया था उसके बारे में एक lead मिली अगली दिन जब सब कुछ finalize करने के लिए Britney court room में पोची तो वहाँ पर बहुत सारे लोग थे अंदर जाने के बाद उसे पता चलता है कि Maya कह रही थी कि actual में Niles उसके father थे Britney इस बात पर बहुत जादा गुस्सा हो जाती है court में उस पर हमला करने की कोशिश करती है इस बात से judge तंग आके और अगली दिन वो hearing करने का decide करती है इस सब के बारे में Terrence को भी पता चल गया अगली दिन court में Maya ने कहा कि मेरी मदर Niles के लिए काम क्या करती थी वो पहले तो उसे ignore करता था पर एक दिन उसके साथ वो intimate हो गया इसके बाद मेरी मदर pregnant हो गई थी Niles ने उसे abortion करने के लिए बहुत सारे पैसे दिये मेरी मदर Christian थी तो उसने abortion नहीं करवाया Niles ने मेरी मदर को बहुत सारे लेटर्स लिए थे ये सारे लेटर्स Maya code में submit कर देती है जज ने देखा और वो कहते है हम अब DNA टेस्ट करवाएंगे इस DNA टेस्ट को परफॉर्म करने वाले डॉक्टर का नाम था जूलियन ये वही डॉक्टर है जो पहले इनके स्कूल में आया था टेरेंस आकर फे जूलियन से भी मिल लेता है कहता है रिजल्ट आने के बाद सबसे पहले मुझे ही पता ना आज रात बृटनी जब घर पर आई तो Niles को जिस आदमी ने धमका हुआ था वही आदमी बृटनी को भी धमकाता है कहता है नायल्स के मर जाने के बाग उस पर जो हमारा सेवन मिलियन डॉलर्स का लोन था ये गायब ने हो जाता अब इस सारे पैसे तुम्हें पे करने पड़ेंगे बृटनी इस बात से बहुत जादा डर गई थी अगली दिन कोड में DNA टेस्ट का रिजल्ट पताया जाता है तो इसमें पता चला कि माया ये नायल्स की बेटी है सारी प्रॉपर्टी अब उसे मिल जाएगी बृटनी इस बात से बहुत जादा अपसेट थी पर रात में जब उसने टिवी ओन किया तो जो आद में उसे धमकानी के लिए आया था उसे डिरेक्ट टू मौरीस ने अरेस्ट कर लिया आया फाइनल उसे कुछ राहत मिलती है रात में टेरंस रैट्स के डॉक्टर के पास आया उसे उसे पता चला कि जो रैट प्लेन में थे ये अलग नसल के रैट्स थे ये अपनी दातों से किसी भी चीज़ को तोड़ सकते थे ये बहुत उचाय से भी गीरे फिर भी ये जिन्दा रहते थे मतलब इनकी सर्वाइबल स्किल बहुत ही अच्छी थी टेरंस कन्फरम हो जाता है कि नायल्स को मारने का ये किसी ना किसी का तो प्लैन था इसे के बैरलल में हम देखते है कि बिटनी से मिलने के लिए माय आई ये दोनों मिलकर सेलिब्रेट कर रहे थे ये दोनों एक दुसरे को किस करने लगते तब ही वहाँ पर जूलियन आया जूलियन कहता है कि अब तक हमारे पास पैसे आये नहीं है, हमें सावधान रहना पड़ेगा, इसका मतलब है ये तीनों के तीनों इस प्लैन में शामिल थे, जूलियन नी डिने टेस्ट का इंचाज था, तो इसलिए वो फेक रिजर्ट ला सकता था नायल्स के कंपणी की वजए से, ब्रिटने को कुछ भी प्रॉपर्टी नहीं मिलती, तो यही प्रॉपर्टी पाने के लिए उसने माया के साथ मिलकर, डॉक्टर जूलियन के साथ मिलकर इस सारा प्लैन किया था इस victory को celebrate करने के लिए ये तिनों intimate हो जाते है अगले दिन Britney अपनी मदर को याद करने के लिए लेक पर आई हुई थी पर Terrence वहाँ पर पहुच आता है वो अपने आपको introduce करवाता है कहता है तुम्हारे father की death rats की वज़े सुई थी क्या तुम्हारे घर में rats की कोई problems है वो उसे अलग-अलग questions पूछ रहा था इन सारे questions की वज़े से Britney ज़रा pressure में आगे वो जल्दी से school आई और Maya से वो बात करती है वो बहुत ज़ादा डर चुगी थी Maya उसे कहती है कि Terrence को कुछ भी पता नहीं है तुम्हें डरने की कोई भी ज़रूद नहीं है तुम इस तरीके से मुझसे पुब्लिक ली नहीं मिल सकती सारी चीज़ों को हम handle कर लेंगे रात में Terrence जूलियन के पास पोच गया वो नाइल्स के वारे में उसे भी अलग-अलग question पूछ रहा था इसकी वज़े से जूलियन भी बहुत ज़्यादा tension में आ जाता है वो directly माया के पास पोचा बिटनी उसे समझा थी है कि Terrence सिर्फ तुम्हारी दिमाग के साथ खेल रहा है तुम अपने आपको कंट्रोल में रखो और सोचो कि हमें 70 million dollar मिलने वाले हैं वो फिर उसके साथ intimate होने लग गई Terrence ने actual में जूलियन का पीछा किया था उसे इन दोनों के बारे में पता चल जाता है वो जब इन दोनों को देख रहा था तो अचानक से एक आदमी ने पीछे से उस पर गन लगा दी Terrence उसे कहता है कि मैं insurance का investigator हूँ माया को बहुत सारी property मिलने वाली है तो इसी को में investigate कर रहा था वो आदमी कहता है कि माया के फादर तो इतने अमेर नहीं थे और उन्हें मरे हुए एक साल हो चुका है अब माया को क्यों पैसे मिलेंगे इसमें Terrence interested हो गया पुछता है उसके फादर की grave कहा पर है वो जाकर उसे देख आया वावर उसने notice किया कि इस grave को अभी-अभी dig किया गया था अगली दिन माया के Niles की company के lawyer के साथ meeting हुई उसे सारे पैसे मिल जाते है वो बहुत जादा खुश थी तभी उसने directly Britney को call कर दिया वो गहती है कि जूलियन बहुत जादा डर रहा था हमें उसके बारे में कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा उसने उसे एक location दी जहाँ परे दिनो रात में मिलने वाले हैं Britney और Maya वहाँ मिले और Maya के हाथ में गन थी Maya Britney से कह रही थी कि हमें जूलियन को मारना पड़ेगा वरना वो कुछ ना कुछ तो गड़बर कर देगा जूलियन एक्चुल में Harvard से medical doctor बना हुआ था पर अपनी drugs की आदत की वज़े से उसकी सारी credibility चली गई थी फिर से इसी वज़े से वो गड़बर कर सकता है तो इसी वज़े से माय उसे मारना चाहती थी जब जूलियन वहाँ पर पहुचा तो उसे शूट करने की वो कुशिश करती है वे Britney ने उसे बचा लिया जल्दी से वो वहाँ से भागने लग गया उसे लग रहा था कि Britney भी उसे मारने की कुशिश कर रही है तो जूलियन ने उसे पीछे से पकड़ लिया उसे मार रहा था तब ही माय उसे शूट कर देती है Britney इस बात से बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गई थी माय उसे समझाती है तुमारी मदर की सुसाइट को हम इस तरीके से जायर नहीं होने दे सकते है ये दोनों फिर जूलियन की बॉड़ी को जिस लेग में बहुत सारे क्रोकोडाइल से यहाँ पर डालने वाले थे पर अचानक से उन्हें पुलीस की आवाज आती है रात में हर जगा पर घुमते हुए एक पुलीस आफिसर यहाँ आया हुआ था माय उससे बात करती है उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो माय ने कहा कि मेरे फ्रेंज के साथ मैं यहाँ आय हुई थी वो मुझे यही छोड़ कर चले के बृटनी जूलियन की बॉड़ी को काड़ने वाली थी पर जूलियन अभी भी थोड़ा सा जिन्दा था वो बृटनी को मार रहें की कोशिश करता है तो बृटनी जोल से चिलाती है उसने फाइनली जूलियन को पुरी तरीके से मार डाला पर यह सारी चीज़े पुलिस आफिसर ने सुन ली थी वो आस पास जोड़ने की कोशिश करता है पर उसे कोई भी मिलता नहीं फाइनली वो माया को घर तक लिफ्ट दे देता है फाइनली बृटनी जूलियन के बॉड़ी को ठिकाने लगा देती है उसकी गाड़ी छोड़ने के लिए उसके घर तक पहुँझ गए टेरेंज भी केस की इन्वेस्टेशन करता-करता जूलियन के घर पर पहुझ गया था उसने बृटनी को देखा तो बहुत ही सस्पीजियस थी है उसके फेस पर खून था बृटनी के घर पर जाने के बाद उसने जूलियन के गाड़ी को चेक किया टायर्स पर उसे मर्ड मिला उसने फिगर आउट कर लिया था कि जूलियन की बॉड़ी के साथ बृटनी ने क्या किया होगा वो अगली दिन लेग के पास डिटेक्ट्ट्व मॉरिस को भुलाता है सारी चीज़े चेक करने के लिए कहता है डिटेक्ट्व ने सारा लेग देखा पर उने कही भी बॉड़ी नहीं मिलती वो अब टेरेंस पर बहुत जादा गुसा था उससे कहता है मेरा टायम वेस्ट मत करो और जल्दी से इस टाउन से निकल जाओ टेरेंस फिगर आउट नहीं कर पाता कैसा हुआ कैसे वहाँ पानी में उसने एक फूल के ब्लांड को नोटिस किया एक्च्वल में ब्लांड इस तरीके से था कि उसके आस पास की सारी चीज़े उस सक कर लेता है आस पास कुछ भी चीज़े नहीं बच्चती इसी तरीके से जूलियन की बॉड़ी भी उस प्लांड ने सक कर ली थी टेरेंस ने बहुत कुछ इशकी फाइनल उसे जूलियन के ब्लड के क्लॉट मिल गए वो फिर रात में ब्रिटनी और माया के पास आया वो कहता है कि तुम्हारा प्लान तो बहुत अच्छा था पर फिर भी तुम पकड़े गए टेरेंस इन दोनों को ब्लैकमिल करता है कहता है कि अब मुझे हाफ पैसे चाहिए वरना मैं सारी चीज़े डीट्टू को बता दूँगा यह दोनों मान ने रही थी पर टेरेंस ने सारी चीज़े तुम सिर्फ पैसो के लिए कर रहे थे टेरेंस कहता है कि मैं दस साल से इस काम को कर रहा हूँ पर मैंने सिर्फ एक की चीज़ देखिया कि अमेर लोग अमेर होते जाते है मुझे इससे कुछ भी बेनिफिट नहीं होता इनकी जब एक कनवरसेशन हो रही थी तब हम नोटिस करते हैं ब्रिटनी ये सारी चीज़े रेकॉर्ड कर रही थी वो थोड़ी देर में इनके पास आई पर उसके पास गन है टेरेंस बहुत ही डर गया था वो कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो ब्रिटनी ने गोली चला कर माया को मार डाला टेरेंस बहुत ही शौक में था ब्रिटनी उसे कहती है अगर तुम अपने पैसे पाना चाहते हो तो इसके लिए तुमें काम करना वड़ेगा ये माया की बॉड़ी गाड़ी में डालते है और इसको ठिकाने लगाने की फिर से लेक पर जा रहे थे सिगनल पर आने के बाद टेरेंस के गाड़ी के पीछे एक पुलीस की गाड़ी आई वो बहुत ही डर चुका था इस मोके का फायदा उठा कर बिटनी गाड़ी से निकल गई वो एक फोन बूद पर जाकर पुलीस को इंफार्म कर देती है कि टेरेंस के गाड़ी में एक बॉड़ी है वो पकड़ा किया उसे पुलीस स्टेशन में लाया किया वो सारी चीज़े पुलीस को समझाने की कोशिश करता है पर मौरिस उस पर बिलिव नहीं करता क्योंकि अल्रेडी उसमें उसे फ़साने की कोशिश की थी इसा उसे लगता है जो बाते टेरेंस और माया कर रहे थे इस सारी बाते बृटनिय ने रिकॉर्ड की थी और इसकी टेप पुलीस स्टेशन में भीज़ दी है इससे साब साब पता चल जाता है ये टेरेंस ने माया का मर्डर किया है टेरेंस ने सब कुछ बाते समझाने की कोशिश की पर उसके कोई भी नहीं सुनता तब ही हम देखते हैं कि टीवी पर नायल्स की बारे में न्यूज आई हम पता चलता है कि नायल्स पर 7 मिलियन डॉलर्स की डेप थी और ये पैसे भी उसने कुछ गुंडों से लिये थे टेरेंस को अब शक गया कि शायद नायल्स अभी भी जिन्दा है बेचारी की बात कोई भी नहीं सुनता हम डारेक्ली ब्रिटनी को प्लेन में देखते हैं और प्लेन मी नायल्स था एक्च्वल में प्लेन में जो बाड़ी पुलीस को मिली थी ये माया के फादर की थी जिनकी डेथ एक साल पहले हो चुकी थी ग्रेव में से उनकी बाड़ी को निकाल कर उन्होंने प्लेन में डाल दिया था ये सारा जो प्लेन था ये Niles और Brittany ने मिलकर किया था Niles अपने company की वज़े से सारी पैसे Brittany को नहीं दे जकता था और इसके opposite उस पर 7 million dollars का गुंडों से लिया हुआ लोन था, उसकी जान खत्रे में थी, इसी वज़े से उसने सारा plan किया, वो Brittany पर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है Brittany भी अब अपना सारा record clear करना चाती थी अगर सबको लगा कि वो भी मर चुकी है तो उस पर किसी को भी शक नहीं आएगा अब इस plane से कुद कर इस plane को भी crash करने वाले थे इसे सबको लगेगा कि Brittany की date हो चुकी है, Brittany Niles को पराशुट देती है, पर नाइल्स उस पर suspicious था, तो Brittany ने अपना पराशुट उसे दे दिया, नाइल्स कहाता है कि थुमारी मदर इतनी smart नहीं थी पर तुम बहुत smart हो, जब वो plane में से कुदने वाला था, तो Brittany कहती है पहला पराशुट जो मैंने तुमें दिया था, तुमें वही पहनना चाहिए था, वो उसे लाद मारकर plane से नीचे गिरा देती है, उस पराशुट में papers भरे थे, तो इस वज़े से उसकी नीचे गिरिकर date हो जाती है, Brittany भी पराशुट से नीचे आई, तो नीचे उसकी मदर उसका वेट करी है, उसकी मदर की suicide भी उन्होंने stage की थी, अब finally में पता चला, कि प्लान उसकी मदर और उसका मिलकर था, slowly slowly सारी लोगों को इन्होंने recruit किया था, अब finally एक new country में जाकर, ये दोनों enjoy कर रहे थे, last scene में हम देखते हैं कि Brittany ने अपनी मदर के लिए एक drink लाया, मदर कहती है कि ये drink ज़रा strong है, Brittany के look से हमें पता चलता है, कि उसने अपनी मदर को भी मार डाला, यही इसी moment पर एक movie एंड हो जाती है, movie के according, पैसों के लिए वर्ड में हम किसी को भी trust नहीं कर सकते हैं, तो इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं, अगर आप को अच्छा लगा, तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा, यह बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो, तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे, और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा, वेज़े मिलेंगे और एक निमों के साथ, तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया,